हाई फ्रेंट्स मैं हूं रेखा और आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल रेखा दा इंडियन मॉम में स्वागत है फ्रेंट्स आज हम आपके लेके आए हैं चिल्डरंस डे स्पैशल काजु पिस्ता रोल फ्रेंट्स बच्चे बहुत पसंद करते हैं इसलिए हमने सोचा क्य कर CORundy में बहुत आसानी से तयार की जा सके आए हम काजु पिस्ता रोल को बहुत यासानी से तयार करते हैं आई ये बनाना स्टार्ट करते हैं कजू पिस्ता रोल बनाने के लिए मैंने यहां पर लिये हैं और चार चमच मैंने यहां पर मिल्क पॉडर लिया है अब हम सबसे पहले काजू और पिस्टा को बिल्कुल बारीग पीस लेगे फिर्ट्स मैंने काजू को बिल्कुल अच्छे से देखिए ग्राइंड कर लिया है अब हम इसको किसी बर्तन में निकाल देंगे फिर्ट्स हमें काजू का जो हमने पाउडर तयार किया है उसे छानना है इसलिए मैंने बड़े बरतन में चलनी लगा दी है इसमें हम काजू का पाउडर डाल देंगे मैंने इसको पीसने में बिल्कुल भी पानी या दूद नहीं डाला है सूखा ही पीसा है अब हम इसको बहुत अच्छे से चान लेंगे काजू पाउडर को मैंने चान लिया है अब इसी तरह से हम पिस्टा भी पीस लेंगे फिंट्स देखिए मैंने पिस्टा को भी एकदम बारी पीस लिया है अब हम इसको एक बाल में निकाल लेंगे फिंट्स पिस्टा पाउडर मैंने बाल में निकाल लिया है देखिए बिल्कुल बारी को बहुत अच्छा एकदम पिस्केया है काजू पाउडर भी हमने बॉल में निकाल लिया है देखिए बहुत ही अच्छा एकदम बारी हमने इसको पीस लिया है और छान लिया है अब हम इसमें चार चमच मिल्क पाउडर डाल देंगे और अब इसको बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे देखिए काउजू पाउडर और मिल्क पाउडर हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है आईए अब हम इसके लिए चाशनी दयार करते है चाशनी बनाने के लिए मैंने यहां पे एक आईरन की कड़ाई ली है इसमें मैं 200 ग्राम चीनी डाल दोंगी यहां पे जो हमने चीनी लिए यह काजू की कतली वाली ही चीनी है अगर आप रैगुलर चीनी उसमें लेते हैं तो उसमें आप दूट डाल के साफ कर लें इसमें हम डाल देंगे आदा कप पानी और फ्रिंट अब हम इसको बहुत अच्छे से चाशनी को तयार कर लेना है फ्रिंट वैसे तो मैं आपको चाशनी बनाना पहले अपने कई सारे वीडियो में बता चुकी हूँ पर हमें काजू पिस्ता रोल के लिए जो चाशनी तयार करनी है वो दो तार की यानि की टाइट चाशनी तयार करनी है इसलिए हमें चाशनी को बहुत अच्छे से पकाना है ताकि हमारे काजू पिस्ता रोल बहुत अच्छे से तयार हो जाए देखिए चीनी मेल्ट होने लग गई है देखिए चीनी अच्छे से मेल्ट हो गई है और एकदम अच्छे से बॉयल भी होने लग गई है हमने यहाँ पे काजू की कतली वाली चीनी ली है तो देखिए एकदम वाइट हमारी चाशनी तयार हो रही है अभी इसमें तार बनने नहीं लगा है इसलिए हमें इसको थोड़ा सा पकाना पड़ेगा देखिए फ्रेंड्स चाशनी अल्मूस्ट रेडी है एकदम गाड़ी हो गई है दो तार की भी हो गई है चाशनी चेक करने के लिए आप बाओल में चाशनी डालके देख सकते हैं मैंने बोल में बिल्कुल नॉर्मल वाटर लिया है इसमें हम चाशनी को डाल के देख लेंगे देखें चाशनी जम चुकी है इसका मतलब चाशनी बिल्कुल रेडी है ये देखें चाशनी एकदम जम गई है इसमें फ्लेम चाशनी बिल्कुल रेडी है हमने गैस के फ्लेम को बंद कर दिया है अब हम एक दो सेकिंड के लिए इसको इसी तरह से मिक्स करते रहेंगे देखिए चाशनी में जो बबल्स आ रहे थे वो बैठने लग गए है अब हमने जो काजू और मिल्क पाउडर तयार किया था थोड़ा थोड़ा करके चाशनी में मिक्स कर देंगे मैंने काजू पाउडर जो हमने तयार किया है चाशनी में डाल दिया है बहुत अच्छे से हम इसको चाशनी में मिक्स कर लेंगे काजू पाउडर बिल्कुल अच्छे से चाश्री में मिक्स हो चुका है अब हम इसको दो घंटे के लिए ठंडा होने के लिए रख देंगे ताकि एक दम अच्छे से ठंडा हो जाए और गाड़ा भी हो जाए फ्रिंट्स दो घंटे कंप्लीट हो चुके हैं हमने जो काजू पिस्ता रोल बनाने के लिए मटीरियल तैयार किया है एकदम ठंडा हो चुका है देखें टाइट भी हो गया है और बहुत अच्छे से टाइट हो गया है अब हम इसको कड़ाई में से बहार निकाल लेंगे फ्रिंट्स हमने यहाँ पे काजू रोल बनाने के लिए बिल्कुस सॉफ्ट वाला प्लास्टिक लिया है यह काजू की कतली बनाने के लिए आता है और किसी भी शॉप पे आराम से मिल जाता है आईए अब हम बनाना स्टा के लिया है देखिए जो हमने काजू चाशनी में काजू का पेस्ट जो हमने चाशनी में तयार किया था इसमें में पिस्ता डाल दूंगी हमें यहाँ पर 40 ग्राम पिस्ता डालना है तो मैंने यहाँ पर 4 चमच पिस्ता डाल दिया है अगर आप इसका कलर डाक करना चाहते है तो एक दो ड्रॉब ग्रीन क्लर के डाल सकते हैं आ इसको बहुत लिए सब्सक्रों कर लिकितने walking है कि युरिमित ठीपिंस को युषिस इसी तरह से उसलिफे मेंग्स कर लिया है और सारइश अब अभीना यहिक्षा उप्पषना रह रख देंगे और काजू का जो हमने पेस तयार किया है उसको हम बहुत अच्छे से इसी तरह से मेश कर लेंगे कि है Juice हमने जिस तरह से पिस्ता का डो तयार किया आता हमें काजु भी तयार कर लेंगे देखिए इसे हमें बहुत अच्छे से प्लास्टिक पर ही करना है नहीं तो हाथों में चिपक जाएगा बहुत अच्छे से हमने सब को मिक्स कर लिया है और जैसे हम आटा गूनते हैं एकदम सॉफ्ट आटा विलकुल उसी तरह से हमारा डो तैयार है देखिए अब हम इसको बेल लेते हैं फिर्ट्स हमें इस प्लास्टिक को हटाना नहीं है इसी पे ही हम इसको बेल लेंगे यहां पर मैंने फोल्ड कर दिया है और हम इसको आइस्ता आइस्ता बेल लेंगे और बहुत चादा पतला हमें इसको नहीं बेलना है देखे फ्रेंट्स मैंने बहुत अच्छे से इसको बेल लिया है और हमने पतला नहीं बेला है मोटा है काफी अब हमने जो पिस्ताट वाला जो मटीरल हमने तयार किया था डो तयार जो हमने किया था इसको हम इसमें बीच में फिल कर देंगे देखे फ्रेंट्स मैंने इसको बीच में बिलकुल अच्छे से सेट कर दिया है अब हम इसको दौनों साइट से फोल्ड कर देंगे इसको हमने फोल्ड कर दिया है और अब इसको पूरा एकसा कर देंगे हमें अभी काजू रोल के लिए एकदम इसको पतला और लंबा कर लेना है आप चाहिए तो इसके बीच में से दो पीसिस कर सकते हैं और फिर इसको हम लंबा कर लेंगे देखे बिलकुल अच्छे से हमारा काजू पिस्ता रोल रेडी है इसी तरह से हम सभी को तयार कर लेंगे देखे फिर काजू पिस्ता रोल बिलकुल रेडी है अब आप चाहें तो इस पे जो मिठाई पे बर्क लगती है काजू की कतली पे बर्क लगती है वह आप लगा सकते हैं अगर आपके उस अवैलेबल है तो नहीं चाहें तो आप ना लगाएं देखे फिरंट्स मैं यहां पे इस पे बर्क लगा रही हूं हम दौनों पीसे को पास पास रख लेंगे एकदम और इस पे बर्क लगा देंगे बर्क को भी आप हाथ से ना लगाएं इसमें जो पेपर है इसकी साहिता से आप इसको कवर कर दें नहीं तो बर्क सारा हाथ पे ही चिपका रह जाएगा देखे फ्रेंट्स मैंने इस पे सिल्वर कलर का बर्क भी लगा दिया है अब हम इसको पीसे में कट कर लेंगे दौनों पीसे पे बर्क लगी विए इसलिए हमें थोड़ा साइस को साइड में देखे बहुत ही अच्छे से हमारा काजू पिस्ता रोल तयार हुआ है लुकिंग में भी बहुत बढ़िया लग रहा है इसी तरह से हम सभी पीसे को कट कर लेंगे देखे फ्रेंट्स हमने सभी पीसे को बराबर बराबर साइज में कट कर लिया है लुकिंग में भी बहुत बढ़िया लग रहा है और खाने में तो बहुत टेस्टी होता ही है आपको बताए और बच्चे तो इसे बहुत ही ज़्यादा पसंद करते हैं आईए सर्फ करते हैं देखिए friends, काजू पिस्ता रोल विल्कुल रेडी है, हमने सर्फ भी कर दिये हैं, अब आप जब चाहें तब बनाएं, तेस्ट करें और अपने कमेंट्स हमसे शेर करना ना भूलें, thank you, thank you so much, have a nice day.